गरीब क्या बिज़नेस करे, कम पूंजी में क्या बिज़नेस करे, आज मैं इसी के बारे में आज आपको बताने वाला हूं कि यदि एक गरीब से गरीब इंसान है वो क्या बिज़नेस कर सकता है और वो इतना ज्यादा मेहनत करके इतना ज्यादा, इतने अवार्ड, इतने सब कुछ कैसे पा सकता है, कैसे शुरुआत करे, एकदम जीरो से मैं आज आपको बताने वाला हूं। इस व्हाइट बोर्ड के माध्यम से मैं आपको समझाने वाला हूं कि आप किस तरीके से बिल्कुल जीरो से, मैं आपको दो बिज़नेस बताऊंगा और दो बिज़नेस ऐसे होंगे जो बिल्कुल नाम मात्र के पैसे लगते हैं लेकिन उससे प्रॉफिट बहुत ज्यादा होता है। और मैंने उसको किया है, मैंने उसको खुद किया है, उसी काम को मैं आपको और बेहतरीन तरीके से बताऊंगा कि आप उसको कैसे करके आगे बढ़ सकते हैं। मैं, मैं अपने ज़िंदगी में बहुत आगे बढ़ रहा हूं, ये इस बात की मुझे बहुत खुशी है कि मैं जो भी टेक्निक अपनाता हूं उससे मैं ग्रो हो रहा हूं। पहले मैं 6000 कमाता था, उसके बाद से 8000 हुआ, ठीक है। तो जब 6000 का मैं काम कर रहा था तो उस वक्त ये सब बातें मुझे पता नहीं था, मैं सिर्फ सोच रहा था कि कहीं से मुझे 6000 रुपये का काम मिल जाए, ठीक है। 6000 रुपये का कोई मुझे काम पे रख ले, 7000 मिल जाए तो मेरे, आ, मेरे जैसा किस्मत वाला कोई नहीं है, ऐसा मैं सोचता था। आज मैं आपको बता रहा हूं उस 6000 से लेकर आज लाखों रुपए कमाने के बीच में जो टेक्निक है, एक गरीब से गरीब इंसान जो होगा ना, अगर इस टेक्निक को समझ जाएगा तो वो इसी तरीके से, हालांकि मैं ये कहूंगा कि अगर मेरी तरह अगर वो भी है तो वो जिस तरीके से मैं ग्रो हो रहा हूं या फिर जिस जिस काम को मैंने करके आगे बढ़ा है, हो सकता है कि आप लोग भी वो काम करके आगे बढ़ें। मैं ये नहीं कहता कि इससे आपकी ज़िंदगी एकदम सेटल हो जाएगी, लेकिन मैं इतना ज़रूर कहता हूं कि आप एक अच्छे इंसान बन जाएंगे और अच्छा पैसा कमाना शुरू कर देंगे, ठीक है। आपसे बस एक रिक्वेस्ट करूंगा कि इस, इस वीडियोज को आप पूरा देखिएगा। जी हाँ, अगर पूरा देखते हैं तभी आपको समझ में आएगा। बीच में अगर छोड़ देते हैं या फिर बाकी वीडियोज की तरह छोड़ करके चले जाते हैं तो उससे नुकसान सिर्फ आपका है, मेरा नहीं है। क्योंकि मेरा काम है आपको नॉलेज देना, एक अच्छा सा जानकारी देना, जो मैंने अनुभव किया है वही मैं आपको बताता हूं, बाकी मैं किसी सोच पे नहीं बताता हूं, जो मैं किया हूं वही बताता हूं। और आप यदि उस काम को करते हैं तो आप भी ग्रो हो सकते हैं। एक रिक्वेस्ट है कि लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मैं इस व्हाइट बोर्ड पे आपको समझाने का प्रयास करता हूं। होता क्या है, आज के ज़माने में ना लोग पढ़ते हैं 10वीं 12वीं, है ना, हालांकि हम लोग भी उतना ही पढ़े हैं, कोई इतना ज़्यादा पीएचडी नहीं की है, लेकिन हाँ समझाता हूं आपको, क्योंकि पढ़ाई एक अलग मैटर है और पैसा एक अलग मैटर है। पढ़ाई से और पैसा से कोई लेन देन नहीं है मेरे हिसाब से। आप क्या मानते हैं वो आप समझिए, लेकिन मैं आपको अपना बताता हूं। जैसे मान लीजिए एक, एक इंसान है, एक और इंसान है, दोनों दोस्त हैं। अब देखिए समझने वाली बात यहीं पे है, क्योंकि इसको समझिएगा। एक इंसान है जो ए इसका नाम रख देते हैं और दूसरा इंसान है इसको बी नाम रख देते हैं, ठीक है। एकदम इत्मीनान से सुनिएगा। ये जो है बारहवीं पढ़ लिया है या फिर प्लस टू कर लिया है, ऐसा बोल सकते हैं दसवीं या बारहवीं ये पढ़ लिया है और ये जॉब के तलाश में है, ठीक है। और ये भी है, ये भी बारहवीं कर लिया है, दसवीं पढ़ लिया है और ये भी सोच रहा है कि मैं भी कोई जॉब या कोई बिज़नेस या कुछ भी मैं भी करूं। और ये सोचता है कि अगर मैं बिज़नेस करूंगा तो मैं घाटे में चला जाऊंगा, बिज़नेस मेरे बस की नहीं है। ए वाला जो बंदा है ये सोचता है कि मुझे कहीं पाँच हज़ार, छः हज़ार, दस हज़ार, आठ हज़ार कुछ भी मुझे कोई काम पे रख ले तो मतलब बेटर रहेगा। और जो बी है, पढ़ाई उस, उसने भी इतना ही किया है, लेकिन ये सोचता है कि मैं कोई काम सीख लूँ, नौकरी मुझे तो मिलना नहीं है, मैं कोई काम सीख लेता हूँ तो जा, जाके मेरा भला हो जाएगा और मैं आगे बढ़ जाऊँगा। अब यहाँ समझिएगा, जो ए बंदा है ये कहीं नौकरी कर रहा है या नौकरी कहीं ढूंढ लिया है, इसको सात हज़ार रुपये की मंथली जो है इनकम आ रही है ए वाले की। और जो ये बी वाला है ये कहीं नौकरी नहीं ढूंढा है, ये कोई काम सीख रहा है। अब ध्यान दीजिएगा, कहीं स्किल सीख रहा है। होता है ना जैसे कि हम लोग वेल्डिंग का काम सीखते हैं, है ना, ये लोहे लकड़ वाला काम सीखते हैं, या फिर कुछ भी ऐसा काम, ये कोई स्किल डेवलप कर रहा है, स्किल कोई सीख रहा है और इसको सिर्फ तीन हज़ार रुपये मिल रहे हैं, है ना, तीन हज़ार मिल रहे हैं और ये साथ साथ काम भी सीख रहा है। अब देखिएगा, जो ये नौकरी वाला इंसान है ये बारह महीना अगर ड्यूटी करता है, सात सात हज़ार रुपये कमाता है, तो बारह सत्ते चौरासी, चौरासी हज़ार रुपये ये साल का कमाएगा। और जो ये है, ये एक साल यदि यह भी कहीं काम करता है तो ये तीन तीन हज़ार अगर रुपये महीना कमा रहा है तो ये छत्तीस हज़ार रुपये महीना कमाएगा, ठीक है। लेकिन ये छत्तीस हज़ार कमाएगा तो इतने दिन में ये जो काम सीखा है, जो स्किल सीखा है, ये आने वाले समय में या फिर जब ये इसकी कारीगरी हासिल कर लेगा, जब भी ये मतलब पूरी कारीगरी हासिल कर लेगा तो इसकी जो सैलरी है अठारह हज़ार, बीस हज़ार या तीस हज़ार भी हो सकता है। या फिर अगर ये खुद का अपना बिज़नेस स्टार्ट करता है तो महीने की लाखों रुपए भी कमा सकता है। यहाँ तक तो आप समझ गए। अब देखिए समझने वाली बात यहाँ से है, ये जो इंसान है इसकी नौकरी फिक्स है, मैं मानता हूं कि इसका भी प्रमोशन होगा, इसका भी जो है बढ़ोतरी होगा, ये भी अपग्रेड रहेगा और ये भी हर साल कुछ ना कुछ अपने आप को इम्प्रूव करेगा। लेकिन मैं आपको बता दूं इसकी जो सैलरी है सात हज़ार से आठ हज़ार हो जाएगी, अगर नौ हज़ार हो जाएगी या दस हज़ार हो जाएगी, मुझे लगता है कि पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार से ज़्यादा अपना ये बूढ़ा अवस्था तक नहीं हो पाएगी, ठीक है। क्योंकि इसका जो टाइम है, इसका जो टाइम है इसको देना ही देना है, जितना घंटा उसको काम करना है उतना इसको देना ही देना है, ठीक है। अगर इसकी बारह घंटे की ड्यूटी है तो बारह घंटा इसको काम करना ही है, ड्यूटी जाना ही है।
ठीक है, और इसके जो पैसे हैं वो भी ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं हो रही है पूरे जीवन में। लेकिन ये जो बिज़नेस वाला इंसान है, ये जो थोड़ा रिस्क ले रहा है, थोड़ा सा अपना टाइम नुकसान कर रहा है, लेकिन आने वाले समय में जो भी इसका बिज़नेस होगा तो ये क्या करेगा, अपने बिज़नेस को फैला देगा, अपना थोड़ा सा स्किल सीख करके किसी और आदमी को रख देगा और वहाँ पे रख करके अपना काम करवाएगा, और चाहे तो अपना और टाइम में कहीं और बिज़नेस स्टार्ट कर सकता है। इसके पास पूरा टाइम होता है, ये पूरा टाइम कहीं भी अपने फैमिली में, अपने हेल्थ पे या फिर रिलेशन में किसी भी जगह ये बिंदास जा सकता है, इसको और कोई चिंता नहीं है। साथ साथ पैसे भी कमाएगा और साथ साथ अपना खुद का सेहत का भी ध्यान रखेगा, फैमिली का भी ध्यान रखेगा और इसके पास टाइम भी बचेगा। वहीं अगर कहीं आप जॉब करते हैं या फिर कहीं नौकरी करते हैं तो आपका जो टाइम है वो बट जाता है। आपके पास भी 24 घंटे हैं, सबके पास भी 24 घंटे हैं। हो सकता है कि आपके पास कोई मजबूरी हो तो जाके आप ये बिज़नेस कर रहे हैं, सॉरी ये नौकरी कर रहे हैं, लेकिन अगर आपको मजबूरी नहीं है, आप जानबूझ करके धक्के खा रहे हैं, जानबूझ करके इस जगह पे जा रहे हैं जहाँ पे आपको लगता है कि मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ, मुझे इससे कोई बढ़ोतरी नहीं होने वाला है, मुझे ज़्यादा से ज़्यादा इतना हो जाएगा, अगर ऐसे मन में भी आपके विचार आते हैं तो आप भी बिज़नेस करना स्टार्ट कर दीजिएगा। मैं नौकरी के खिलाफ नहीं हूं, मैं ये नहीं कहता कि नौकरी बुरी है, लेकिन हाँ, नौकरी सिर्फ आपकी जो है ज़रूरतें पूरी कर सकती है, आपका जो मन चाहा जो ज़िंदगी है, मन चाहा जो सामान है, वो आपको नौकरी नहीं दे सकता है। अब मैंने देखा है एक एक लोगों को जो दस हज़ार रुपये की काम करते हैं, बीस बीस तीस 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 हज़ार रुपये का जो फ़ोन लेकर के घूमते हैं। वहीं बिज़नेस वाले को देखें तो मैंने सिंपल फ़ोन लेकर के देख देखता हूँ मैं कि सिंपल फ़ोन लेकर के घूमते हैं, क्योंकि उनके पास ये स्मार्टफोन चलाने के लिए टाइम नहीं होता है। दोस्तों, मैं ये सब आपको इसलिए बता रहा हूं कि गरीब आदमी गरीब क्यों रहता है और अमीर आदमी अमीर क्यों होता है। जो ए वाला इंसान है, ये क्या ये कभी अमीर बन सकता है? ये बस उतना ही रहेगा जितना जितना में इसकी गुजारा हो जाएगी या फिर जितना में ये कंफर्टेबल रहेगा, क्योंकि ये रिस्क लेना नहीं चाहता है। ये नहीं चाहता है कि मैं कहीं रिस्क लूं, क्या पता बिज़नेस में फेल हो जाऊं, क्या पता पैसे डूब जाए। लेकिन अगर वहीं अगर ये जो इंसान है जो बी वाला है, अगर ये चाहता है, थोड़ा सा रिस्क लेता है, तो एक बार फेल होगा, दो बार फेल होगा, तीन बार फेल होगा, लेकिन आने वाले समय में इसका जो फेल होने का, फेल हो हो करके, फेल हो हो करके, फेल हो हो करके एक दिन ये एक ऐसा इंसान बन जाएगा जो मतलब फेल होने का चांस ही नहीं होगा और ये उस काम में मास्टरी हासिल कर लेगा। मैं आपको इतना सा बताना चाहता हूं कि मेरे दोस्तों, कि जितने भी लोग मुझे अभी सुन रहे हैं, देख रहे हैं, अगर आपके मन में भी ऐसे थॉट आते हैं कि मुझे अमीर बनना है, मुझे बहुत बड़ा आदमी बनना है, बहुत पैसे कमाना है, तो आप कभी भी बिज़नेस ट्राई कीजिएगा। इस चक्कर में आप बिल्कुल मत रहिएगा, क्योंकि बिज़नेस करेंगे तो आपका ग्रोथ होने का चांस है, आपका पैसा कमाने का चांस है, इतना ज़्यादा आप पैसे कमाएंगे जितना कि हम लोग कल्पना नहीं करते हैं। मैं कुछ उदाहरण भी आपको दूंगा कि आपको कौन सा बिज़नेस करना चाहिए, कम पूंजी से आपको कैसे स्टार्ट करना चाहिए, मैं वो भी आपको बता रहा हूं। पहले मैं इसको मिटा देता हूं, फिर आपको समझाता हूं कि आपको काम क्या करना चाहिए और कैसे करना चाहिए।
उससे पहले मैं आपको ये बताता हूं कि गरीब आखिर काम क्यों नहीं करता है, क्या दिक्कतें आती हैं, क्या मुसीबतें आती हैं कि गरीब काम नहीं करता है। सबसे पहले ये देखिए, मान लीजिए कोई इंसान है, वो गरीब है, उसके पास जितना पढ़ना था पढ़ लिया, जितना करना था कर लिया, लेकिन ये क्या होता है कि मेहनत तो बहुत करता है, मतलब हार्ड वर्क बहुत करता है। जैसे मान लीजिए अगर कितना भी पसीना बहाने वाला काम हो तो ये खूब करेगा, लेकिन अगर पसीना बहाने से पैसे आते या फिर अमीर बनते तो ये हर कोई अमीर होता, हर रिक्शे वाला, हर मेहनती आदमी अमीर होता। लेकिन मामला ये नहीं है, मामला पसीने बहाने की नहीं है, मामला मेहनत करने का है। तो मेहनत भी सही डायरेक्शन में होना चाहिए, एक ऐसी जगह होना चाहिए जहां पे आपको इनकम मिले। ऐसा नहीं कि आप दिन रात मेहनत करके खून पसीना बहा रहे हैं, उस उसके जो है रिजल्ट जो है बिल्कुल नहीं आ रहा है। तो ऐसा कौन सा काम है जिसमें हम सही तरीके से करें और मेहनत करें लेकिन उससे कुछ इनकम भी हो। अब देखिए, कोई भी काम आप करते हैं, मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आपको क्या करना चाहिए, लेकिन पहले समझाता हूं आपको। आप कोई भी काम करते हैं जो खुद का होता है, मतलब कि निजी आपका होता है, आप कोई बना बनाया माल नहीं बेचते हैं। अब देखिए, समझने वाली बात यही है। अब आपको बड़ी प्यार से और धीरा समझा रहा हूं। कोई किसी का भी, जैसे मान लीजिए कोई साबुन है, मैं किसी साबुन का नाम नहीं लूंगा, लेकिन कोई साबुन है वो फैक्ट्री में बना हुआ है, ठीक है, फैक्ट्री में जो बना हुआ है उसके बाद से वो आएगा जो उसका डीलरशिप लिए होंगे उसके पास। अब ध्यान से सुनिएगा, डीलरशिप वाला क्या करेगा, किसी होलसेलर को देगा, होलसेलर क्या देगा, किसी को रिटेलर को देगा, रिटेलर के बाद से जो है वो आपके या फिर हमारे आ, किसी के घरों में वो पहुंचता है। अब ये जो साबुन है इतने जगह पे ट्रांसफर हो हो करके हमारे घर में आता है, हमारे पास आता है। आप जरा सोचिए, अगर ये साबुन इस फैक्ट्री को बनाने में छः रुपये लगे होंगे तो अगर एक एक रुपये की लिमिट रखें तो ये यहाँ तक आते आते दस रुपये हो जाता है। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? नहीं। लेकिन अब ये पैसे कमा कौन रहा है? पैसे इसमें हर कोई कमा रहा है, हर कोई कमा रहा है, ध्यान दीजिएगा, एक एक रुपये भी कमा रहा है, एक एक रुपये कमा रहा है, तो हर कोई कमा रहा है। तो मैं इसलिए कहता हूं कि आप कुछ भी ऐसा बना डालो, आप कुछ भी ऐसा कर डालो, हालांकि मैं इस पे ऑलरेडी बहुत वीडियोज बना बना चुका हूं, लेकिन फिर भी आप लोगों को समझ नहीं आते, फिर दोबारा बता देता हूं। आप कुछ ऐसा बना डालो जो आपका खुद हो, आप उसके ऑनर हो। अब आप इसमें दिक्कत वाली बात यह आती है कि आखिर हम बनाए तो क्या बनाए, है ना, आखिर ऐसा क्या बनाए। अरे भगवान ने हमें माइंड दिया है, कुछ ऐसा टेक्निक, कुछ ऐसा बुद्धि, कुछ ऐसा हासिल करो ना। हर किसी के पास अलग अलग नॉलेज है, अलग अलग टैलेंट है, अलग अलग एजुकेशन है, अलग अलग शरीर है, बुद्धि है, हर चीज अलग है, हर किसी से मिलता जुलता नहीं है, हर किसी का अलग है। तो आप अपने आप में ढूंढो ना, आप जो भी करते हैं, जो भी बोलते हैं, जो भी सुनते हैं, जो भी कुछ तो ऐसे आप में जरूर होगा जो सबसे अलग होगा और वो दुनिया में सबसे आप ही के पास होगा और किसी के पास नहीं होगा। कुछ तो ऐसा जरूर होगा, ठीक है। अगर उससे भी आपको समझ नहीं आ रहा है कि मुझे क्या करना चाहिए, तो मैं आपको थोड़ा सा और लाइटली समझाता हूं। देखिएगा, जैसे मान लीजिए आपने कुछ नहीं आता आपको, आपको लगता है कि मुझे कुछ नहीं आता है, मैं कोई टेटू थी वो नहीं है, आ, क्या बोलते हैं, कुछ भी ढंग नहीं है, कोई स्किल नहीं है, कोई कारीगरी नहीं है, मुझे ऐसा लगता है आपको, तो आपको सीखना चाहिए, ट्राई करना चाहिए। अब ये कैसे होगा? जब आप किसी काम को अलग-अलग ट्राई करेंगे, है ना, अलग-अलग ट्राई करेंगे तो उसमें आपको पता धीरे-धीरे लग जाएगा कि आपके अंदर वो कौन सा हॉबी है, कौन सा इंटरेस्ट है, कौन सा ऐसा काम है जिसमें आपको मज़ा आ रहा है और आपका उसमें मन लग रहा है। मेन बात होती है मन लगना, ठीक है। आप किसी भी काम को करते हैं उसमें आपका मन नहीं लगता है, आपको उससे थकावट होती है, आपको उससे रोनापन आता है, दुखी रहते हैं, ठीक है। और बार-बार करने के बावजूद भी आप उससे दुखी हैं तो इसका मतलब कि वो उसमें आपका इंटरेस्ट नहीं है, उसमें आपको मज़ा नहीं आता है, ठीक है। तो आप क्या काम की क्या कीजिए, उसको तलाशने के लिए अलग-अलग काम को ट्राई कीजिए, ठीक है। अलग-अलग काम को ट्राई कीजिए जिसमें आपका मन लग रहा है, जिसमें आपका इंटरेस्ट है, जो भी आपको लगता है कि ये मेरे लिए ठीक है, मैं ये कर सकता हूँ, इसको मैं और अच्छे तरीके से कर सकता हूँ, उसको आप ट्राई कीजिए। ऐसे जब करेंगे ना, देखिए किसी काम को जब आप ट्राई करने जाएंगे तो वो ट्राई करते ही आपको बेकार लगने लगेगा, ठीक है। थोड़ी देर तो मजा आएगा, लेकिन उसको जब करेंगे तो आपको बेकार लगने लग जाएगा। आप तसल्ली पेशेंस रखिए वहां पे, ठीक है। आप फिर उसको कीजिए, फिर उसको कीजिए, कई बार कीजिए, इतनी बार कीजिए, इतनी बुरी तरह कीजिए कि वो आपको मजा आने लग जाए, ठीक है। किसी भी काम में जब आप मास्टरी हासिल कर लेते हैं, और जब मास्टरी हासिल कर लेते हैं तो उसके बाद से वो काम आपका सहयोगी हो जाता है और आपको उसी काम के बदले काम आने शुरू हो जाते हैं और पैसे भी आने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ तक हम सोचते ही नहीं है। हम तो सोचते हैं कि हमें कोई काम मिल जाए, छोटा मोटा कोई काम मिल जाए, कहीं ऑफिस में कुछ साफ सफाई का मिल जाए या फिर कुछ कागज पत्तर इधर उधर करने वाला मिल जाए, बस हम उसी में संतुष्ट हैं। नहीं, अगर रिस्क लेते हैं, जिंदगी एक ही बार मिला है यार, बार बार थोड़ी ना मिलेगा, ठीक है। एक ही बार मिला है तो इसी में सब कुछ करना है, इसी 24 घंटे में सब कुछ, सबको सब कुछ करना है, ठीक है। तो हम, जैसे मैं अपनी बात बताता हूँ, मैं क्या करता था, जैसे मान लीजिए, हो सकता है कि जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ आप इसे रिलेट करके आप भी इससे ग्रो हो जाए, आप भी अपने जीवन में बहुत कुछ कर लें। पहले मैं छः हज़ार सात हज़ार रुपये की नौकरी करता था और नौकरी करते करते जो है मुझे समझ में आया कि भाई नौकरी से कुछ नहीं होने वाला है, अब मुझे खुद का कुछ करना चाहिए जिससे कि मैं और ज़्यादा पैसे कमाऊं। मुझे लगा कि इस नौकरी में सात हज़ार कमा रहा हूँ, आठ हज़ार हो जाएगा, दस हज़ार हो जाएगा, बारह हज़ार हो जाएगा, लेकिन इससे तो कुछ होने वाला नहीं है। अभी खर्चा आज के टाइम में अगर महीने का दस हज़ार रुपये तो खर्चा में ही निकल जाता है। अगर आपके पास फैमिली है, बच्चे हैं, ठीक है, कम से कम बता रहा हूँ, अधिक से अधिक का तो छोड़ ही दो, कम से कम मतलब मिडिल क्लास से भी नीचे वाले लोग जो हैं उनका खर्चा दस हज़ार रुपये कम से कम चाहिए, ठीक है। और दस हज़ार रुपये हैं तब जाके आपका खर्चा मेंटेन होगा। तो मुझे ये लगा कि नहीं, मुझे खुद का कुछ करना चाहिए जिससे कि महीने का बीस हज़ार या उससे ज़्यादा मैं कमा सकूँ। मैं इतना ढूंढ रहा था, ठीक है। तो मुझे लगा कि मैं क्या करूं, तो जैसे मैंने आपको बताया, काफ़ी लोग मुझे जानते होंगे, मैं डीटीएच का मैकेनिक का काम करता था। जो डिश एंटीना होता है ना, एयरटेल, वीडियोकॉन, ऐसे करके डिश एंटीना, मैं उसका काम करता था। तो मैंने क्या किया, डिश टीवी में एक डिश टीवी कंपनी आती है, आप लोगों ने जानते भी होंगे, मैं ये अवार्ड भी उसी कंपनी है, यहाँ पे मैं आपको शो करके दिखाता हूँ, यहाँ पे देखेंगे डिश टीवी लिखा हुआ है। तो वहाँ पे मैं काम कर रहा था, तो मुझे ये सेल्स का काम कर रहा था, डिश टीवी में बेच रहा था, ठीक है, लोगों के घर में कनेक्शन लगवा रहा था, एक मार्केटिंग का बंदा वैसे वो सेलर बोल सकते हैं, वहाँ पे ऐसे काम कर रहा था। तो मुझे पता नहीं था कि इसमें और ज़्यादा पैसे मिलते हैं। इसमें एक बात मुझे समझ में आ गया था, मेरे जो टीम लीडर हैं मैं उनको बहुत मानता था, और मुझे एक बात क्लियर समझ में आ चुकी थी कि दो, दोस्तों इसमें जितना चाहो आप पैसा कमा सकते हो। एक सेल्स का काम एक ऐसा होता है कि आप उसमें जितना चाहो आप पैसा कमा सकते हो, उसकी कोई लिमिट नहीं होती है। हालांकि उसमें तनख्वाह आठ हज़ार या छियासी सौ रुपये ऐसा ही कुछ था उस समय, ठीक है, लेकिन इसमें इंसेंटिव मिलते थे। अगर मैंने अच्छा काम कर दिया, बहुत अच्छा काम कर दिया, उस महीने मैंने अगर पंद्रह बीस डिश कनेक्शन बेच देता था तो मेरे लिए बहुत तालियां बजती थी, ऐसे ऐसे अवार्ड मिलते थे, ठीक है। हालांकि ये साठ बासठ डिश बेचा था तब का ये अवार्ड है। तो इसी तरीके से मैं उसमें लग गया, फिर महीने का चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार, सोलह हज़ार ऐसे करके कमान कमाना शुरू कर दिया, ठीक है। लेकिन होता है कि हर चीज़ का एक अंत आता है, वहाँ पे जाकर के आप रुक जाते हैं, अटक जाते हैं, वहाँ से आपको समझ नहीं आता है कि अब आपको क्या करना चाहिए। तो मुझे, मैं जा कर के वहाँ पे अटक गया था, तो मैं क्या करूँ अब मैं देखिए यहाँ बात आती है मेन, आपको समझाता हूँ। एक दिन ऐसा हुआ, काम करते करते गया, एक दिन ऐसा हुआ कि इस महीने डिश बिक, बिक नहीं रहा था, ठीक है। इतना मैंने कनेक्शन लगवा दिया था कि उसके बाद से मेरा डिश बिक नहीं रहा था। मैं कितना भी कोशिश करता, कितना भी हाथ पांव चलाता, कितना भी मतलब मेहनत करता, लेकिन मेरा डिश जो है वो बिकता नहीं था। तो मैंने सोचा यार अब मैं क्या करूं, ठीक है। यहाँ तक कि उस कंपनी से मुझे रिजाइन देना पड़ा, उस कंपनी ने मुझे निकाल दिया कि भाई आप नहीं काम कर रहे हो तो आपको हम रख करके क्या फ़ायदा है, हम आपको रख नहीं सकते, ठीक है। उस कंपनी ने मुझे निकाल दिया। तो मैं चाहता तो फिर दोबारा उसमें रह सकता था, लेकिन मैं नहीं रहा। मैं कहा कि नहीं, अब जब बात क्लियर है, सामने है, सबके सामने है, तो अब तो मुझे कुछ करना ही होगा। तो वहां पे मैं बैठे बैठे सोच रहा था, तो मेरे दिमाग में एक आइडिया आया। अब देखिए, दिमाग में आपका आइडिया जाता है तो उस समय आपको उसको पकड़ लेना होता है। अगर आपने छोड़ दिया या फिर उस आइडिया पे थोड़ा सा भी रोका नहीं तो वो आएगा, चला जाएगा। हमारे दिमाग में साठ हजार से ज्यादा थॉट आते हैं, सोच आते हैं दिन भर में। में आप क्या पकड़ेंगे क्या छोड़ेंगे, इसमें भी कंफ्यूजन है, ठीक है। तो मुझे एक चीज दिखाई दिया, मैं बैठे बैठे सोच रहा था तो मुझे दिखाई दिया यार जो डिसकनेक्शन है वो तो बिकना बंद हो जाएंगे, मतलब कि कनेक्शन लोग लगवा लेंगे तो फिर तो लगाएंगे नहीं, ठीक है। तो ये तो सिस्टम बंद हो सकता है, बट अगर मैं इसको बनाने की प्रक्रिया सीख लूं या फिर इसको लगाने की प्रक्रिया सीख लूं तो ये ज़िंदगी में जब तक डिश रहेगा तब तक जो है ये बंद नहीं होगा, क्योंकि ख़राब होते ही होते हैं और नया लगते ना लगते लेकिन ख़राब तो होना ही होना है। छः महीने साल में एक बार ज़रूर किसी न किसी का कुछ ना कुछ तो ख़राब होता है। तो क्यों ना मैं एक काम करता हूँ कि मैं इस काम को सीख लेता हूँ, ठीक है।
ये दिमाग, ये विचार मुझे दिमाग में आया और मैंने उस विचार को पकड़ लिया और सोचा, बड़े अच्छे तरीके से सोचा कि हाँ यार ये तो बात सत्य है, किसी भी कंपनी का डिश हो, किसी भी कंपनी का डिश एंटीना हो तो वो ख़राब ज़रूर होता है। कभी एलएनबी, कभी तार, कभी माइक, कभी कुछ न कुछ उसका गड़बड़ होता है, तो मैं क्यों नहीं इस काम को सीख ही लूँ। अब देखिए, उस कंपनी को मैंने छोड़ दिया और एक ऐसा मित्र मिला, ठीक है, जो उसका काम कर रहा था, तो मैं उसे जान पहचान बना करके उस काम को सीखा। अब देखिए, आप नहीं मानेंगे, एक हफ्ते में, सात दिन में, सात दिन में मैं उस काम को सीखा, ठीक है। डीटीएच कनेक्शन कैसे लगाते हैं, उसकी वायरिंग कैसे करते हैं, उसका सिग्नल कैसे मिलाते हैं, उसमें क्या-क्या लगते हैं, उस, उस सामान का क्या-क्या नाम है, है ना, एक मतलब कि पूरा डिटेल में इसको समझा। वीडियोकॉन का, एयरटेल का, डिश टीवी का, फ्री वाली, हर एक कंपनी का मैंने खुद जा करके दिन भर में दो दो तीन तीन चार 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 पाँच ऐसे करके लगाता, है ना। एक हफ्ते में मैंने मास्टरी कर, कर लिया उसके बारे में, ठीक है, सब कुछ समझ में आ गया। हाँ, हालांकि एक हफ्ते में इतना ज़्यादा आप तो नहीं समझ सकते, लेकिन मैंने सीख रखा था और सीखता ही रहा। एक ऐसा होता है ना कि कुछ जब काम करने लगते हो तो आपको नॉलेज बढ़ने लगता है। मुझे ड्रिल पकड़ना, ड्रिल मशीन होता है ना जो मारते हैं घर, वो नहीं आता है, वो नहीं आता था, ठीक है। तो मेरी बहुत बेइज्जती हुई, बहुत बहुत ऐसी कहानी हुई है। उसके बाद से मैंने सीख लिया, लेकिन हाँ तसल्ली था, मन में एक चीज़ था कि मुझे सीखना है, किसी भी हालत में मुझे सीखना है, तो मैंने सीख लिया। सीखने के बाद मैं वहीं पे, जहाँ पे ये डिश टीवी में काम करता था, वहीं पे जो है मैंने सोचा यार अब मैं सीख तो लिया, लेकिन काम आए कैसे मेरे पास, मेरे पास आखिर काम कैसे आए। देखिए, मैं जो भी बातें आपको बता रहा हूँ ये यहाँ से निकल रहा है दिल से, मैं किसी की सुनी सुनाई या फिर हवा में नहीं बात कर रहा हूँ, मैंने प्रैक्टिकल इस काम को किया है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। आप यदि चाहें तो अपने गांव में, शहर में, कहीं पे भी रहते हैं तो जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ इस तरीके से आप भी कर सकते हैं, ठीक है, समझिएगा। तो मैंने सोचा मेरे पास काम कैसे आएगा, है ना, तो मैंने क्या किया, एक बैनर बनवाया, ठीक है, एक बैनर बनवाया। तो हालांकि मैं इसको थोड़ा मिटा देता हूं। अब मैंने क्या किया कि एक बैनर बनवाया, ठीक है, एक बैनर बनवाया चार बाई दो ढाई का, चार बाई ढाई का एक बैनर बनवाया। उस बैनर में मैंने लिखवाया, एक डीटीएच का मैंने ऐसे फोटो बनवाया, है ना, और यहाँ पे लिखा डीडी फ्री डिश। वहाँ पे एक चीज़ मुझे मतलब कि सोचना था कि मैं ऐसा कर रहा हूँ तो सबसे ज़्यादा कस्टमर किसके हैं, ठीक है, डिश टीवी के हैं, एयरटेल के हैं, वीडियोकॉन के हैं, सबसे ज़्यादा कस्टमर के हैं। कस्टमर मतलब कौन से हैं, कौन से कस्टमर ज़्यादा आ रहे हैं हमारे पास, ये मुझे अनुभव हो चुका था। तो डिश टीवी में काम करते करते आ, मुझे इतना तो अनुभव हो चुका था कि कौन से कस्टमर ज़्यादा आ रहे हैं। तो वहाँ पे जो है फ्री वाले कस्टमर ज़्यादा आते थे, है ना। जैसे जिनके पास मान लीजिए चार पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये महीना कमाते हैं, तो वो अब महीने का ढाई सौ तीन सौ चार सौ रुपये महीना थोड़ी देंगे, तो वो सोचते हैं कि एक बार लगा दो फ्री वाला, फिर उसके बाद से वो चलता रहेगा ज़िंदगी भर, कभी ख़राब होगा तो सौ पचास दे के बनवा लेंगे, उसमें मतलब बार बार पैसे डालने महीने मतलब डालना नहीं है। और इतना टाइम भी नहीं होता है लोगों के पास कि वो बैठ करके टीवी देखें। हाँ, थोड़े बहुत खबर आते हैं, थोड़े बहुत मूवी वगैरह कभी कभी देखने के लिए, सीरियल वगैरह देखने के लिए लोग लगवाते हैं, ठीक है।
तो मैंने सोचा हाँ ये ठीक है, डीडी फ्री वाला। तो मैंने इस यहाँ पे जो पोस्टर बनवाया था उस पोस्टर पर लिखवाया था डीडी फ्री डिश, ठीक है। इसका कनेक्शन जो है चौदह सौ रुपये, मतलब उस समय चौदह सौ रुपये में मैं लगाता हूँ। नोट हमारे यहाँ छतरी, बॉक्स, रिमोट, वायर सब कुछ जो है मिलता है, है ना। आप चाहें तो ये नंबर मेरा है, आप फ़ोन करके मिस कॉल करेंगे, फ़ोन करेंगे ये नंबर पे, तो हम तुरंत आपका जो है आकर के ठीक करेंगे। आज का चार्ज इतना है, इंस्टॉलेशन का चार्ज इतना है, पचास रुपये जी यहाँ, मतलब सब कुछ मैंने लिख रखा था, ठीक है। देखिए छोटी दिमाग होती है, लेकिन इससे सोच करके और कुछ करते हैं तो वो बड़ा होता है। पहले शुरुआत तो करो मेरे दोस्त, शुरुआत करते हैं। तो मैंने ऐसा ही शुरुआत किया था, एक बैनर बनवाया, एक डंडा में लगा करके उस बैनर को लटका दिया। मेरे पास कोई साधन नहीं था, साइकिल था, रेंजर साइकिल था, ठीक है, वो भी पुराना सेकेंड हैंड मैंने साइकिल खरीदा था। उसी साइकिल से जो है अब देखिए चंडीगढ़ में, अब वहाँ से खड़र मतलब मोहाली, ऐसे ऐसे जगह जगह पे जो मैं जाता था साइकिल से, या साइकिल से जा जा करके बेचता था। अब डिश कनेक्शन जो है लगाता था। तो दो चार दिन हो गए, वहाँ पे मेरे पास भीड़ आने लगी, ठीक है। चार दिन में मैं सोचा कि मैं क्या अभी इतना जल्दी शुरू नहीं करूंगा। मैंने ऐसा बैनर लगा करके रोड पे खड़ा रहा, देखा कि इसका रिस्पांस कैसा आ रहा है, क्या मुझे ये बैनर चेंज कराना चाहिए। मैंने दो तीन दिन ऐसे लगाया, लेकिन उसी बैनर से जो है काम आने शुरू हो गए, लोग आने शुरू हो गए, लोग भीड़ लगा करके देखना शुरू कर दिए कि भाई ये है क्या, ठीक है। चौदह सौ रुपये में दे रहा है, आप बारह सौ तेरह सौ रुपये में लगा देगा, क्या है कि मतलब सब कुछ लोग पूछ रहे थे। और यह इतना अच्छा है, एक बार लगा दो ज़िंदगी भर चलेगा, जब तक ये आपका रहेगा तब तक ये रहेगा, ठीक है। तो इसमें गलत क्या है, सही बात है। तो मैंने इस तरीके से शुरुआत किया और बेचना शुरू किया। मैं आपको बता दूं कि मतलब कि एक तरह से मेरे दिल में ये था कि मेरा कोई मैनेजर ना हो, कोई मालिक ना हो, कोई लेबर ना हो, कोई हेल्पर ना हो, कोई सुपरवाइजर ना हो, जो भी रहूं मैं रहूं। मैं क्या करता था, साइकिल से जा करके मार्केट से लाता था, जहाँ भी इसका होलसेल दुकान है वहाँ से लाता था, वहाँ से ला करके अपने कमरे पे रखता था, ये बैनर ले आकर के चौराहे पे लगाता था। और यहाँ से मुझे जो काम मिलता था तो ये, ये जो भी है ये बंद करके अपना बैनर को ऐसे चौपेत करके और ला करके घर में रख करके ये जो भी सामान होती थी इसको ले करके बैग में, ठीक है, और निकल जाता था। जहाँ पे फ़ोन आया था, जहाँ पे नंबर आया था, वहाँ पे उसके घर पे जाके करता था। तो वहाँ पे गया ठीक करने के लिए, तो उसके अगल बगल जो भी लोग हैं उनके पास भी मतलब कोई प्रॉब्लम है डी टी एस से संबंधित, तो वो मुझे बुलाते थे, दो ढाई सौ वहाँ से, दो ढाई सौ वहाँ से, दो ढाई सौ ऐसे करके डेली का हज़ार रुपये कमा लेता था, ठीक है। महीने का तीस हज़ार रुपये मैं बड़े आराम से कमा ले रहा था, ठीक है। और एक अपना ब्रांड बन गया, एक पहचान बन गया। अब जब पुराने जो हैं गांव में है, किसी का मैं ठीक किया हूं तो उस गांव में अगल बगल किसी का भी ख़राब होता था तो मुझे फ़ोन कर आते थे और मैं जा करके वहाँ ठीक करता था, ठीक है। मैं किसी कंपनी से नहीं, मैं अपना खुद का जो है पहचान बनाया उस चंडीगढ़ में और अपना जो है काम कर रहा था इसी तरीके से, ठीक है। हर महीने का तीस हज़ार चालीस हज़ार मतलब ज़्यादा हो जाता था, कभी कम भी होता था। लेकिन अब होता है ना कि जब आप कुछ करते हैं तो उसके साथ बुरा भी होता ही होता है। तो एक ऐसा प्रॉब्लम आया मेरे घर में, मेरा पहला लड़का हुआ था, ठीक है, तो उसका जो है तबीयत इतना ज़्यादा ख़राब था और मेरे घर में कोई फिर देखने वाला भी नहीं था, तो वो सब कुछ मुझे छोड़ करके, अब होता है कि आप कितना भी पैसे कमा लो लेकिन कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है फैमिली में जो आपको वो सब कुछ छोड़ना होता है और आप अपने फैमिली को पहले देखना होता है, क्योंकि यार पैसा कमाते किस लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने फैमिली के लिए। तो सबसे ज़रूरी क्या है, अपना फैमिली है। भले ही कितना भी कारोबार है वो तो बाद में है, लेकिन पहले अपना जिंदा रहेंगे तभी तो वो करेंगे। तो मैं वो सब कुछ, एक ऐसा प्रॉब्लम आया कि वो सब कुछ मैंने छोड़ करके और आ गया अपने फैमिली में, ठीक है। और वहाँ पे फिर एक महीना लग गया मेरे को, जिसकी वजह से मुझे बहुत नुकसान हुआ और फिर मैं दोबारा वहाँ जाने के हालात में नहीं था। कुछ ऐसी सिचुएशन आ गई कि मुझे फिर वहाँ दोबारा जा नहीं सकता था, चाह करके भी जा नहीं सकता था। तो मैंने सोचा चलो अब गांव चलते हैं और गांव में कुछ करेंगे, ठीक है। फिर वही फंडा अपनाया जैसे वहाँ पे किया था, वही फंडा मैं गांव में अभी अपनाया और गांव में भी ग्रो होने लगा, ठीक है। तो अगर आप लोग चाहें, देखिए आप मेरे जितने भी मित्र, दोस्त, भाई जो भी मानते हैं, अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं महीने का तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, लाख रुपए कमाऊं, मुझे ये इंटरनेट के बारे में पता नहीं है, ये यूट्यूब के बारे में पता नहीं है, या फिर मोबाइल के बारे में मुझे पता नहीं है, प्रैक्टिकल में कुछ करना चाहता हूं, तो ये जो बता रहा हूं आपको जिस तरीके से मैं, ये देखिए इसमें कोई ज़्यादा पूंजी नहीं लगती है। करना क्या होता है, आपके पास अगर दो तीन हज़ार रुपये है ना, तीन हज़ार रुपये हैं, तो आपका एक किट तैयार हो जाता है। किट में क्या क्या होता है, जैसे मान लीजिए एक पेचकस हो गया, ठीक है, एक पेचकस, ध्यान से सुनिएगा, चाहे तो इसको खरीद सकते हैं। एक चाबी हो गया, एक ड्रिल मशीन हो गया, एक मीटर हो गया जिससे आप वो सेटिंग करते हैं, ठीक है, एक हथौड़ा हो गया, कुछ वायर हो गए, ये सब सामान जो है आप रखना होता है अपने पास, और इसको रख करके बैग में, साइकिल पे, बाइक पे, जैसे मर्जी आप रख करके इसको घूमना होता है, ठीक है। इसको घूमते हैं, अपना एक इस तरीके से बैनर बनवा सकते हैं, पैम्पलेट बन, बना सकते हैं, ठीक है। पम्पलेट और बैनर साथ में रखेंगे तो कोई आता है तो उसको पैम्पलेट दिखा देते हैं कि भाई ये मेरा एड्रेस है, इस पर आपको जब भी ज़रूरत हो तो फ़ोन कर लीजिएगा। तो ये बंदा है ना आपको कॉल करेगा और आपको बुलाएगा, तो आप जाएंगे। और उसमें फिक्स रहता है कि डेढ़ सौ रुपये लेना है या फिर दो सौ रुपये लेना है या फिर ढाई सौ रुपये लेना है, ये फिक्स होता है, आपके ऊपर है, जितना चाहे उतना रख सकते हैं। इतना भी ज़्यादा मत रखना कि वो दे ना सके और इतना कम भी मत रखना कि आपका कुछ बचे ना। तो इसके हिसाब से अपना एडजस्ट कर लेना होता है, ठीक है। और अपना प्रचार करना होता है। देखिए आप अपना जब खुद का प्रचार करते हैं तो अपना एक खुद एक ब्रांड होते हैं और उस ब्रांड के नाम पे जो है आपका काम चलता है। और काम भी अच्छे तरीके से कीजिए कि वो भी संतुष्ट हो जाए, अच्छा से उसको तसल्ली हो जाए कि हाँ ये लड़का ठीक है, ये आता है तो बढ़िया से काम करके जाता है, है ना। वो आपको टिप भी देंगे, चार सौ रुपये काम है तो पाँच सौ दे देंगे, फिर वापस मांगेंगे नहीं। तो ऐसा भी मेरे साथ बहुत बार हुआ है। मैं उस चंडीगढ़ में बहुत जगह गया हूँ काम करने के लिए, जो मुझे ढाई सौ रुपये काम किया लेकिन वो पाँच सौ रुपये दे रहे थे खुशी से कि यार तू इतनी धूप में इतनी मेहनत करता है तो ये पाँच सौ रुपये ले ले। तो इस तरीके से हमारी इनकम जो है वो ज़्यादा हो जाती थी।
तो ये सब जो मैं बताया हूँ, अगर आप इसको प्रैक्टिकल करना चाहते हैं, ठीक है, तो ये जो मैं सामान बताया हूँ इसको आप खरीद लीजिएगा, अपना एक बैनर बनवा लीजिएगा, अपना एक पम्पलेट छपवा लीजिएगा, एक नहीं मतलब एक एक हज़ार या फिर जितना चाहें, और अपना प्रचार कीजिएगा। 10-15 गांव को आप पकड़ लीजिएगा, 10-15 गांव में यदि आप इस तरीके से कर लेते हैं प्रचार, तो मैं आपको एकदम ऐसा तो मान सकता हूं कि यार 2 महीने के बाद आपके पास इतना ज़्यादा काम आने लगेगा कि आप काम करते करते थक जाएंगे। चाहें तो उसके साथ अपना टीम बना सकते हैं, कुछ और लोगों को सिखा सकते हैं इस काम को, उसको भी रोजगार दे सकते हैं, उससे कुछ पैसे ले सकते हैं। चाहे तो ये हर एक सामान जो है अपने दुकान कर सकते हैं, दुकान के साथ साथ ये जो लगवा भी सकते हैं, बेच भी सकते हैं। इसके साथ साथ और भी जैसे बिजली वगैरह का सामान होता है, बल्ब वगैरह होता है, है ना, इलेक्ट्रॉनिक आइटम, वो भी रख सकते हैं। अब देखिए करने वाला इंसान इस तरीके से आगे बढ़ता है, इस तरीके से ग्रो होता है, इसी तरीके से ग्रो होता है, हर कोई इसी तरीके से ग्रो होता है। आप 2 लाख 1 लाख की पूंजी ला करके बैठ जाएंगे, फिर आपका ना मार्केटिंग हो पाएगा, ना आप जो है उतने लोगों के पास जा पाएंगे। लेकिन पहले से आप ये किए रहेंगे तो आप, हो सकता है कि अगर पहले से आपने ये किया है तो आप कुछ ही कुछ भी का दुकान करें तो उससे आपका पहचान, आपका नाम, आपका है ना दुकान 100% चलेगा, ठीक है। लेकिन ये पहले आपको मेहनत करना होता है, यही तो मेहनत है, इसी से तो आगे बढ़ते हैं। गरीब इंसान को बताने वाला कोई नहीं है, उसको दिमाग में ये सब नहीं आता है, ठीक है। अगर इस वीडियोज के नीचे कोई एक भी बंदा गलत कमेंट कर देगा ना, तो लोग उसी को पढ़ेंगे और उसी को जो है लाइक करेंगे कि हाँ यार ये ठीक कह रहा है, ऐसा थोड़ी होता है, ये ठीक कह रहा है। अरे भाई अपना भी माइंड लगाओ, वो इंसान जो गलत कमेंट कर रहा है वो तो खुद ही गलत है, उसको तो भगवान भी उतर के आएंगे तो समझा नहीं पाएंगे। तो कम से कम उसके चक्कर में आप अपना ज़िंदगी व्यर्थ ना करें। मैं आपसे हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी भी मेरे वीडियोज़ को जो भी लोग देख रहे हैं, जो भी लोग अभी तक इस वीडियोज़ को देख रहे हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इन चक्करों में आप बिल्कुल मत पड़िएगा कि कौन क्या लिख रहा है, कौन क्या पढ़ रहा है, कौन क्या गलत बोल रहा है, सही बोल रहा है। मुझे भी लोग बहुत गलत बोलते हैं, सही बोलते हैं, मैं वो थोड़ी देखता रहता हूँ, मैं अपना काम करता हूँ। जितना ही गलत बोलते हैं उतना ही मैं और जोर से आकर के आगे बढ़ता हूँ और, और ज़्यादा मेहनत करके वीडियोज बनाता हूँ और आप लोगों को बिल्कुल अच्छे तरीके से जो है समझाता हूँ। देखिए मैं वीडियो से पैसे कमाता हूँ, इसमें कोई गलत बात नहीं है, वीडियो से पैसे कमाता हूँ, लेकिन इसको इस काबिल बनाने के लिए मैंने 3 साल का वक्त दिया है, 3 साल का मेहनत दिया है। और ऐसी भी नहीं कि मैं कुछ आपको ऐसी जानकारी देता हूँ जिसमें आपका पैसा डूब जाए, आपका पैसा फंस जाए और आप बर्बाद हो जाए, ऐसा मैं कुछ नहीं बताता हूँ। मैं जो भी बताता हूँ अपना एक्सपीरियंस किया हुआ काम ही बताता हूँ, या फिर छोटा मोटा कुछ ऐसा आइडिया बताता हूँ जो लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो ये इसमें बुरा क्या है, आप ही बताइए इसमें क्या बुरा है। मैं आपसे 1 रुपये लेता नहीं हूं। आप अगर आपको इंटरेस्ट आता है तभी मेरे वीडियोज को देखते हैं, आपका मजा आता है, आपको कुछ सीख मिलता है, आपको कुछ नॉलेज मिलता है, तभी तो मेरी वीडियोज को देखते हैं। ऐसा कोई थोड़ी ना कोई देखेगा यार, ठीक है। और बहुत से लोग ऐसे हैं, मैं बात बता दूं आपको, मेरे चैनल से मैंने देखा था कि इसमें 80% ज़्यादा लोग मुझे सब्सक्राइब ही नहीं करते हैं।
पता नहीं क्यों नहीं करते हैं यार, कर लीजिए। आप मेरे वीडियोज को वॉच करते हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो मेरा मनोबल बढ़ता है, मेरा दिल खुश होता है। मैं कहता हूँ यार जो भी कर रहा हूँ लोगों के लिए अच्छा कर रहा हूँ, अपने लिए तो अच्छा कर ही रहा हूँ, लोगों के लिए भी अच्छा कर रहा हूँ, ठीक है। बहुत सी कंपनियाँ ऐसे आती हैं जो मुझे बोलती हैं कि आप मेरा प्रचार कर दीजिए, प्रचार कर दीजिए। मैं नहीं करता हूँ, मैं जानता हूँ कि लोगों को इससे नुकसान होने वाला है तो मैं क्यों करूँगा। हाँ, जो जेन्युइन है, जो अच्छा है, मैं उसका करूँगा और ज़रूर करूँगा, ठीक है। तो हो सकता है कि आपको ये बातें समझ में आ चुकी है कि मैं क्या कहना चाहता हूं, किस तरीके से बताना चाहता हूं और किस तरीके से आपको करना चाहिए। अगर आपको थोड़ी बहुत भी समझ में आया है तो प्लीज़ आप लोग देर मत कीजिए, स्टार्ट कीजिए, ठीक है। और वीडियोज को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और हाँ, एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है, मेरा एक और चैनल है RkTull blog, उसको भी जाकर के आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब करके रखिएगा। मैं मिलता हूँ फिर आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।